omshanti. तीन दिसंबर के ईश्वर में आप सबका स्वागत है। परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम सदा सुहागन रहें, मतलब कि हमारा परमात्मा से सदा सोल कॉन्शियस कनेक्शन सदा रहे। तो इसके लिए परमात्मा कहते हैं अविनाशी सुहाग और भाग्य के तिलकधारी सो भविष्य के राज्य तिलकधारी भवा। संगम युग पर देवों के देव के सुहाग, परमात्मा पिता देवताओं के देवता, महादेव कहा जाता है, मतलब कि वो देवताओं के रचयिता हैं, देवताओं से ऊंचे हैं। और परमात्मा का व ईश्वरीय संतान के भाग्य का तिलक प्राप्त होता है। परमात्मा की ईश्वरीय संतान मतलब परमात्मा सोल कॉन्शियस है, आत्माभिमानी है, संपूर्ण पवित्र। हम भी सोल कॉन्शियस जैसे बनते जाते हैं तो हमारे पास में वो तिलक भी हमारा लगना शुरू होता है, तभी तिलक यहाँ लगाया जाता है। टीका मतलब कि मन को टीका। यदि यह सुहाग और भाग्य का तिलक अविनाशी है, कि परमात्मा से कनेक्शन हमारा अविनाशी है और साथ ही साथ हमारा सुहाग भी अविनाशी है, माया इस तिलक को मिटा नहीं, मिटाती नहीं है, तो यहाँ के सुहाग और भाग्य के तिलकधारी सो भविष्य के राज्य तिलकधारी बनते हो। अगर हम कॉन्स्टेंटली परमात्मा के साथ में कनेक्टेड हैं, हमारा संबंध परमात्मा से है और हम सोल कॉन्शियस हैं, आत्माभिमानी हैं, जिसको कि हम brahmakumaris में सीखते हैं उसका मतलब असली, तो फिर हम भविष्य राज्य के तिलकधारी हैं। मतलब हमारा मन बहुत ही स्टेबल है, काम है, तो भविष्य का राज्य जो होगा उसका राजा, उसका मन बुद्धि संस्कार बिल्कुल स्टेबल होना चाहिए, तभी आप स्वर्ग में जा सकते हैं। हर जन्म में राज्य तिलक का उत्सव होता है। सतयुग हो, त्रेता हो, द्वापर हो, कलयुग के मोटा मोटी अगर आप देखेंगे 200-300 साल पहले जब भारत में राज्य या राजधानी होती थी अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में, तो प्रांतों में, तो उस समय राज्य तिलक लगाया जाता था जब भी कोई नया प्रिंस गद्दी पर बैठता था और मुकुट दिया जाता था। राजा के साथ रॉयल फैमिली का भी तिलक दिवस मनाया जाता है। मतलब कि हम स्वयं भी वैसे बने, परमात्मा से सुहाग और परमात्मा के साथ में उनका बच्चा बनकर रहना, और औरों को भी हम हेल्प करें ताकि वो भी रॉयल फैमिली में आए। तो ये सब कुछ सिखाया जाता है brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय में। आप भी आकर के इन राजों को, गहरे राजों को समझें, स्वर्ग बनता कैसे है। omshanti के साथ।